गोबर और गाय का घी जो मिला करके एक पात्र में हमने रखा है, उसको चार दिनों तक अलग जो है हम रखेंगे और इसको भी चार दिनों के लिए अलग रखेंगे। पांचवा दिन फिर क्या करेंगे कि दोनों को हम मिला देंगे। हाँ इसी में डाल देंगे और उसको अच्छे तरह से मिक्स कर देंगे एक बड़ी लकड़ी छड़ी से, घड़ी की दिशा में और घड़ी की विपरीत दिशा में। ठीक है, पांचवा दिन हम दोनों को मिक्स कर देंगे और फिर उसको छोड़ देंगे हम पंद्रह दिनों तक। कहाँ से रखेंगे? ठंडे जगह पर जहाँ धूप नहीं आती हो। और इसके मुंह को एक सूती के कपड़े से ढक देंगे या बांध देंगे। और प्रत्येक दिन पंद्रह दिनों तक जो रखेंगे तो प्रत्येक दिन हमको तीन बार, सुबह दोपहर शाम, छड़ी से इसको घड़ी की दिशा में और घड़ी की विपरीत दिशा में अच्छी तरह से मिला देना है ताकि ऊपर और नीचे का हिस्सा अच्छी तरह से मिल जाए। दोनों के मिक्सचर को मिलाने के पंद्रह दिनों के बाद हम फिर सूती वाली कपड़े से की मदद से इसको हम छान के अलग कर लेंगे। जो छना हुआ पदार्थ हमारा मिलेगा, जो घोल मिलेगा, वो हमारा हो जाएगा पंचगव्य। अब उस पंचगव्य का हम छिड़काव करेंगे। कैसे छिड़काव करेंगे उसके लिए भी तरीका है। छिड़काव अगर आपको करना है तो तीन प्रतिशत यानी एक लीटर पानी में तीस एम एल, तीस मिलीलीटर पंचगव्य को आप एक लीटर पानी में मिला करके आप छिड़काव करेंगे। फसल की बढ़वार के हिसाब से आपको पानी की मात्रा की ज़रूरत पड़ेगी और कम से कम आपको दो छिड़काव करने चाहिए, एक फूल लगने से पहले और एक फूल लगने के बाद।